नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel Arun academy में। एक बार फिर से मैं लेकर आया हूं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जो कि है लाइकेन और उनका आर्थिक महत्व। ठीक है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जितने ही नए और लेटेस्ट वीडियोज हैं वो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना क्वेश्चन। क्वेश्चन है हमारा कि लाइकेन क्या है, इनका आर्थिक महत्व बताइए। ठीक है, क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो उसमें पूछा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि लाइकेन जो होते हैं वो किस प्रकार के प्रदूषण को प्रदर्शित करते हैं। मतलब ये जो लाइकेन होते हैं ये किस प्रकार के वायु, किस प्रकार के प्रदूषण को सू, की सूचना देते हैं। मतलब उस स्थान पर किस प्रकार का प्रदूषण है ये किसकी बारे में इंडिकेट करते हैं। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। तो आंसर में हम लिखेंगे कि जो लाइकेन होते हैं, ठीक है, क्या लाइकेन, लाइकेन जो होते हैं इनका निर्माण कह लीजिए किसके द्वारा होता है? लाइकेन का निर्माण कवक और शैवाल के द्वारा होता है। ठीक है, किसके द्वारा होता है? लाइकेन का निर्माण कवक और शैवाल के द्वारा होता है। ये आपस में क्या करते हैं? सहजीविता दर्शाते हैं। अर्थात अगर शॉर्ट में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि लाइकेन का निर्माण किसके द्वारा होता है, तो कवक और शैवाल के द्वारा होता है। ठीक है, अर्थात जब कवक और शैवाल आपस में संगठित होते हैं या मिलते हैं तब जाकर लाइकेन्स का निर्माण होता है। ठीक है, तो वही आगे लिखा हुआ है कि अर्थात जो कवक और शैवाल के संगठन के द्वारा लाइकेन का निर्माण होता है। ठीक है, आगे की हम बात करते हैं। आगे क्या कहा जा रहा है कि लाइकेन जो होते हैं अर्थात इनका वितरण क्या होता है, तो लाइकेन जो है वो विश्वव्यापी वितरण दर्शाते हैं, अर्थात ये संपूर्ण विश्व में पाए जाते हैं। ठीक है, ये प्रायः वृक्षों की छाल, लकड़ियों एवं चट्टानों पर पाए जाते हैं। ठीक है, ये कहाँ उगते हैं या कहाँ पाए जाते हैं, तो यहाँ पर हम आंसर दे देंगे कि ये जो होते हैं, जो लाइकेन होते हैं, ये वृक्षों की छाल पर, लकड़ियों पर और चट्टानों पर उग आते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि इनका आर्थिक महत्व क्या है। ठीक है, तो लाइकेन का आर्थिक महत्व क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा जा चुका है। ठीक है, तो इसको हम पूरे मन के साथ में देखेंगे, ठीक है। और वीडियो तभी तक आपको पूरी समझ में आएगी जब तक आप उसे आखिरी तक नहीं देखते हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो पहला पॉइंट हो जाएगा हमारा कि जैव सूचक के रूप में, अर्थात जो लाइकेन होते हैं ये वायु प्रदूषण सूचक के रूप में कार्य करते हैं। किसके रूप में कार्य करते हैं? तो अभी मैंने क्वेश्चन बताया था, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो लाइकेन होते हैं वो वायु प्रदूषक सूचक के रूप में कार्य करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक पॉइंट और हम आपको बता दें कि जो लाइकेन होते हैं उनका निर्माण हमने किसके द्वारा बताया था होता है, उनका निर्माण जो होता है किसके द्वारा होता है? कवक और शैवाल के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? कवक और शैवाल के द्वारा होता है। अब क्या होता है, ये जो कवक होता है इसका जो अंश होता है वो कहलाता है कवकांश। क्या कहलाता है? कवकांश कहलाता है, ठीक है। और जो शैवाल होते हैं इनका अंश क्या कहलाता है? शैवलांश कहलाता है। क्या कहलाता है? शैवलांश कहलाता है। ये चीज याद रखेंगे कि कवक जो होता है वो कवकांश कहलाता है और जो शैवाल होते हैं उनका भाग क्या कहलाता है? शैवलांश कहलाता है। ये क्या होते हैं? अब क्या होता है, ये वायु प्रदूषक गैस, ये जो वायु प्रदूषक गैस होती है कौन सी होती है? SO2, sulphur dioxide. ये वायु प्रदूषक गैस जैसे SO2 के प्रति अति संवेदी होते हैं। कौन? लाइकेन, ठीक है। जिसके कारण क्या होता है कि जो शैवलांश अर्थात जो लाइकेन्स में पाया जाने वाला शैवलांश भाग होता है उसमें क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कम हो जाती है। अब जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कम होगी तो क्या होता है, जो कवकांश होता है, अवकाश लिख गया है सॉरी, यहाँ पर होगा कवकांश, ठीक है। क्या होगा? कवकांश, ठीक है। तो जो कवकांश होता है उसकी वृद्धि अधिक होने लगती है, ठीक है। अब देखते हैं दूसरा पॉइंट। दूसरा पॉइंट हमारा क्या है कि भोजन के रूप में, ठीक है। किसके रूप में? भोजन के रूप में, वो भी किस प्रकार के? मानव भोजन के रूप में। कुछ कवक या कुछ लाइकेन्स ऐसे होते हैं जिनका प्रयोग मानव भोजन के रूप में किया जाता है। होता क्या है कि जो लाइकेन्स होती हैं ये विषाक्त होती हैं, तो क्या किया जाता है, इन्हें रासायनिक पदार्थ के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है और जो शेष भाग होता है उसे भोजन के रूप में ग्रहण कर लिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट और थर्ड पॉइंट है हमारा कि जंतुओं के भोजन के रूप में, ठीक है। कुछ लाइकेन्स जैसे क्लेडोनिया रेगिफेरना, ठीक है, क्या नाम है? क्लेडोनिया रेगिफेरिना, इसका उपयोग जो है जंतुओं के भोजन में किया जाता है, ठीक है। अगला चौथा पॉइंट हमारा हो जाएगा कि औषधि के रूप में कुछ जो लाइकेन्स होती हैं उनका प्रयोग जो है हम किसमें करते हैं, औषधि के रूप में करते हैं। एक बीमारी होती है जिसका नाम है हाइड्रोफोबिया, ठीक है, क्या नाम है? हाइड्रोफोबिया। इस रोग के लिए क्या किया जाता है, एक लाइकेन होती है जिसका नाम होता है पेटगिरा, क्या नाम है? पेटगिरा कैनाइना, ठीक है, क्या नाम है? पेटगिरा कैनाइना। ये जो लाइकेन होती है इसका उपयोग हम हाइड्रोफोबिया नामक रोग के उपचार में करते हैं, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि हाइड्रोफोबिया रोग का उपचार किसके द्वारा किया जाता है या किस लाइकेन के द्वारा होता है, तो यहाँ पर हम आंसर सीधा सा लिख देंगे कि पेटगिरा कैनाइना, ठीक है, क्या नाम है? पेटगिरा कैनाइना, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है हमारा आर्थिक महत्व का कि जो लाइकेन्स होते हैं इनका यूज हम रंजक के रूप में करते हैं। रंजक मीन्स लाइकेन से रंजक को प्राप्त करके क्या किया जाता है, कपड़ों को रंगने तथा पेंट बनाने में किया जाता है। अर्थात जो लाइकेन्स होते हैं ये पेंट, इनसे हम पेंट भी बनाते हैं, ठीक है। तो ये रहा हमारा आज का क्वेश्चन कि लाइकेन्स का क्या आर्थिक महत्व है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share, comments and subscribe to our YouTube channel Arun Academy. Thanks for watching me.